Dear students, welcome back. RPSC, yes, once again, another year, two paper and 300 questions. मतलब मैडनेस, I must say. यदि आप इस सीरीज को फॉलो कर रहे हैं तो आपने 300 क्वेश्चन में डुबकी लगाया होगा, तो आपको समझ में आ गया होगा कि आरपीएससी क्या चीज है असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में और किस लेवल का ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। ऑफ कोर्स जो 2016 का पेपर जो मैं जिसकी बात कर रहा हूँ, जो मैंने अभी एनालाइज किया था कुछ चार पाँच दिन पहले, वो इससे बेहतर पेपर थी। आज हम एनालाइज कर रहे हैं 2021 का Paper I, फिर करेंगे Paper II। But I must say कि मुझे इस पेपर ने निराश किया है। मतलब टफ का मतलब ये नहीं होता है जो इन्होंने किया है, जिसको कहते हैं अर्बिट क्वेश्चन, जिसकी कोई बहुत जरूरत ही नहीं है आपको याद रखने की, और मैं आपको सलाह भी नहीं दूंगा। वैसे क्वेश्चन के इसमें है भरमार, कुछ ही क्वेश्चन है, मतलब शायद 30% जहां पे कि रुक के आप डीप यदि क्वेश्चन पूछा है तो आपको लगेगा कि अच्छे हैं। चलिए ये सब बातें तो जो मैं बोल रहा हूँ आप समझेंगे जब इस क्वेश्चन को देखेंगे, इस 150 क्वेश्चन को। तो एक लंबी जर्नी को चलिए शुरू करते हैं बिना और बातें बनाए हुए। RPSC assistant professor 2021 political science paper 1 paper analysis. इससे पहले कि हम क्वेश्चन आंसर का दौर करें शुरू, आप सबको मैं इनवाइट करता हूं कि यदि आप बेस्ट वे में आप तैयारी तो UGC NET की और असिस्टेंट प्रोफेसर की कई तरीके से कर सकते हैं, लेकिन यदि आप एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस चाहते हैं, खुशनुमा एक्सपीरियंस, और डायरेक्टली मेरे डायरेक्शन में, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं उस ग्रुप को जो अभी जस्ट शुरू हुई है, जिसकी यहाँ पे डिटेल दी गई है। और यहाँ पे रजिस्टर करने के लिए आप इस पे मेल करें, यहाँ मैंने मेल आईडी दी है, अब तक आपको मेल आईडी पता होगी। At a nominal cost of course आप पर मंथ पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। और 5 महीने का ये पूरा इंडेवर है, अगस्त से लेके दिसंबर, जब तक कि ये साइकिल जो दिसंबर 2023 की होगी तब तक के लिए। I hope कि uh, मेरे कई स्टूडेंट इसका फ़ायदा उठाएंगे। और uh, मैं इस पे ज़्यादा इसलिए भी नहीं कह रहा हूँ क्योंकि जब आप ज्वाइन करेंगे तो आप समझ पाएंगे कि क्या पूरा इंडेवर है। Let us सी कि आप में से कितने लोग इंटरेस्टेड होते हैं, और अदरवाइज ये ग्रुप काफ़ी अच्छा अभी चल रहा है, तो आपको मैं इनवाइट कर रहा हूँ इसमें अभी भी ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि जो टेस्ट पेपर अभी उसमें है वो आपको मिल जाते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कभी भी इसमें जब ज्वाइन करते हैं तो आपको पुराने टेस्ट पेपर बिल्कुल लाइव मिलते हैं, आप उसको ऑनलाइन जो है आप उस पेपर को टेकअप कर सकते हैं, उसमें पीडीएफ भी मिलता है और बहुत सारे मटेरियल भी मिलते हैं। और ऑफ कोर्स वीक में 2 बार जो है एक लाइव सेशन में मैं खुद ही जो है डाउट क्लियर करता हूँ और डिस्कस करते हैं। वेरी गुड एक्सपीरियंस, बहुत इनरिचिंग एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। Let us join this. ये जो है दो हज़ार सोलह के ये Paper I जो मैंने लिखा है इसको काट देते हैं। ये सिलेबस है जो कि 2016 के लिए भी सेम थी, 2021 के लिए भी सेम है, तो इसको आप देख लीजिए, मैं इस पे कुछ कहूँगा नहीं, इस पे रुक करके आप एक बार जरूर देख लीजिए। यदि आप आरपीएससी दे रहे हैं तो इस पेपर के अनुसार ही तैयारी करें, ये मेरी सलाह है आपको।
कुछ इसमें जो है थोड़े अलग हैं UGC NET से, बाकी लगभग वही सिलेबस है। अब आइए क्वेश्चन आंसर का दौर करते हैं शुरू। Who among the following thinkers defined freedom as non-interference and considers the aim of public policy to mitigate avoidable suffering of people rather than promote happiness? अब आपको बुरी तरीके से कंफ्यूज कर सकता है कि फ्रीडम को ऐसे डिफाइन करने वाला कि freedom non interference and consider the aim of public policy to mitigate avoidable suffering of people rather than promote happiness. तो इस तरह के बाद आपको एक बात तो समझ रहा, समझ आ रहा होगा कि यूटिलिटेरियन, यूटिलिटेरियन थिंकर नहीं है। दूसरा आ रहा होगा कि ये लिबरल थिंकर हैं क्योंकि नॉन इंटरफेरेंस की बात करते हैं फ्रीडम। तो मिल तो यूटिलिटेरियन है, इसको काट दीजिए। और इन दोनों के बारे में आपको पता है कि ये लिबर्टेरियन है, तो यहाँ पे आप कुछ अंदाज लगा सकते हैं, लेकिन ये कार्ल पॉपर है। यहाँ पे कुछ जो है, और ये जो पेपर को बनाने में मेरी हेल्प अभिषेक पाठक, अभिषेक पाठक ने किया है, मैं उनका धन्यवाद अदा करता हूँ। और उन्होंने कुछ कुछ जो है यहाँ पे नोट भी दिया है, कई नोट जो है अभिषेक के हैं, कई नोट मेरे हैं, तो आप इस सबको पढ़ लीजिएगा। जो अभिषेक ने दिया है उसका उस, उन्होंने जो है कहाँ से लिया है वो भी यहाँ दिया है। कार्ल पॉपर की जो बुक है ओपन सोसाइटी एंड इनमीज, वो तो आप सबको जाननी चाहिए। और वहाँ पे उन्होंने जो है कॉन्सेप्ट दिया था निगेटिव यूटिलिटेरियनिज्म। तो जस्ट आप समझ सकते हैं कि ये उसका उल्टा है। यूटिलिटेरियनिज्म जो हैप्पीनेस बढ़ाने के लिए पब्लिक पॉलिसी लाने की बात करता है, और ये जो है हैप्पीनेस के बजाय जो है पीपल के सफरिंग को दूर करने के लिए और उनको नॉन नॉन इंटरफेरेंस के थ्रू फ्रीडम देने के लिए कार्ल पॉपर, एक kind of conservative liberal thinker. Who among the following describe freedom as silence of the law? ये बेसिकली इससे पहले कि हम ये कहें ये क्या थॉट है, साइलेंस ऑफ द लॉ मतलब ये कानून में जो नहीं लिखा है वो करने की हमें आजादी है, ये फ्रीडम है, ये भी फ्रीडम है। ये थॉमस हॉब्स ने कहा था, अभी भी है। मान लीजिए कानून जो चीजों को नहीं कहता है कि कुछ भी नहीं है, कानून में लिखा है कि ये करना सही है, करना गलत है, लेकिन यदि कुछ नहीं लिखा हुआ है तो, तो डेफिनेटली एक सिटीजन फ्री है उसको करने के लिए, थॉमस हॉब्स। और इसी से जो है निगेटिव लिबर्टी की प्रिंसिपल निकलती है, जिसके कि फादर भी थॉमस हॉब्स ही कहे जाते हैं। Who among the following castigated, मतलब क्रिटिसाइज बहुत बुरे तरीके से, castigated equality of opportunity as tadpole philosophy, मतलब मेंढक वाली फिलॉसफी। तो ये कहने वाले जो थिंकर थे आ, वो आर एच टॉवेनी थे, टॉनी अब जैसे प्रोनाउंस कीजिए। इन्होंने जो है ये अभिषेक पाठक ने लिखा है आपके लिए equality opportunity principle in his book equality में उन्होंने ये कहा था। कई लोग जो है इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी को आ, खास करके जो इक्वालिटी ऑफ आउटकम की बात करते हैं, जो सब्सटैंटिव इक्वालिटी की बात करते हैं, पॉजिटिव इक्वालिटी की बात करते हैं, वो डेराइड करते हैं इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी को, एक थोथा इक्वालिटी मानते हैं जो लिबरल प्रिंसिपल है। मतलब ये कौन सी इक्वालिटी है कि आप किसी के मान लीजिए पैर में जूता नहीं है और किसी को नाइके का स्पाइक वाला जूता है, दोनों को 100 मीटर दौड़ के लिए आप एक लाइन में खड़ा करते हैं और आप कहते हैं कि दोनों बराबर हैं। ये इक्वालिटी अपॉर्चुनिटी कुछ भी नहीं है, ये ये कोई इसका मायने नहीं है। तो यही बात को यहाँ पे लगभग वो कहते हैं। Who among the following has given argument that any theory of justice which is silent about the inequality within the family is an incomplete one? तो आप समझ सकते हैं कि ये कहने वाली कोई ना कोई फेमिनिस्ट थिंकर होंगी। ऑफ कोर्स यहाँ पे सारे फेमिनिस्ट थिंकर हैं ऑलमोस्ट, लेकिन ये कहा है सुजान मिलर ओकिन ने। और सुजान मिलर ओकिन ने जॉन रॉल के जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है उसको रिफॉर्मुलेट किया था फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से। तो इसको आप पैरेलली याद कर सकते हैं, जैसे आन जे टिकनर ने मॉर्गनथाउ के रियलिस्ट प्रिंसिपल को फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से रिफॉर्मुलेट किया था, तो सुजान मिलर ओकिन ने रॉल के थ्रू किया। इतना चीज यहाँ पे लिखी गई है, आप इसको थोड़ा पढ़ लीजिएगा, काफी बातें समझ में आएगी कि रॉल के थ्योरी को कैसे क्रिटिसाइज करती हैं। The association of civil society may need to be reformed in the light of principles of citizenship. Michael Walzer call his view as. ये माइकल वॉल्जर जो कि एक कम्युनिटेरियन, लिबरल कम्युनिटेरियन थिंकर थे, उनकी ये जो थ्योरी है क्रिटिकल एसोसिएशनलिज्म, ये काफी पॉपुलर और इम्पोर्टेंट है। मतलब क्रिटिकल मतलब कि जो इंडिविजुअल जो एसोसिएशन बनाता है, जो कम्युनिटी बनाता है, वो उससे वो बिना मतलब कि जिसको नहीं बोलते हैं कि आप बिना थॉट के संपूर्ण समर्पण के साथ किसी एसोसिएशन को ज्वाइन करते हो, नहीं। वॉल्जर कहते हैं कि वो क्रिटिकल असेसमेंट इंडिविजुअल उसका करता है, that is called critical associationism. इसके बारे में और पढ़ लीजिएगा तो, क्योंकि एक सिटीजन को अपनी इंडिविजुअलिटी बनाए रखनी है और उसको सिविल सोसाइटी का मेंबर भी होना है। The terminology Jacksonian democracy related to which of the following country? चूंकि जैक्सन जो हैं वो यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, तो डेफिनेटली उससे जुड़ी हुई होगी, तो इसलिए आप ये तो बहुत आसान गेस है, लेकिन इनके बारे में थोड़ा सा और यहाँ पे पढ़ लीजिए और आगे नेट पे चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, उसे इसकी कोई जरूरत नहीं है। लेकिन ये जरूर याद रखिए, कई एग्जाम में आपको हेल्प करेगा, critical associationalism of Michael Walzer, Walzer the communitarian. और ये वही माइकल वॉल्जर हैं जिन्होंने कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी का भी जो है थ्योरी दिया था।
Who among the following thinkers has described democratic method as institutional arrangement for arriving at political decision in which individuals acquire the power to decide by means of competitive struggle for the people's vote? मतलब जो डेमोक्रेसी है एक मार्केट प्लेस ऑफ वोट है, पॉलिटिशियन जो है वोट खरीदते हैं, इसमें कंपीट करते हैं पीपल्स के वोट के लिए, और उनके पास में क्या होती है, उनके पास पॉलिटिकल पावर होती है, उनके पास कुछ देने की ताकत होती है, सिटीजन को खुश करने की होती है, कुछ प्रॉमिस करने की होती है, लाइक that. इस टाइप का जो डेमोक्रेसी का जो व्यू है कि डेमोक्रेसी कोई बहुत महान चीज नहीं है, बल्कि इस टाइप की कॉम्पिटिटिव एरिना है फॉर वोट गैदरिंग, या कहिए इलिटिस्ट व्यू ऑफ डेमोक्रेसी, जिसमें ये कहा जाता है कि डेमोक्रेसी क्या है, बेसिकली आप इलेक्शन के थ्रू, पीरियोडिक इलेक्शन के थ्रू आप एक इलीट या दूसरे इलीट ग्रुप को चुनते हो अपने ऊपर राज करने के लिए। तो इस टाइप की व्यू जो है वो जोसेफ शुम्पीटर रखते हैं। इसको मतलब कि आप कह सकते हैं elitist definition of democracy, market definition of democracy, या एक काइंड ऑफ ब्लैंड और एंटी क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी। ये उन्होंने अपनी बुक कैपिटलिज्म सोशलिज्म डेमोक्रेसी 1942 की बहुत फेमस बुक है शुम्पीटर की, इसको कभी भूलिएगा मत। Who among the following thinker recommends socialist pluralism by which he means democratizing the state? तो आप समझ सकते हैं कि ये ऐसे थिंकर होंगे जो कि सोशलिस्ट भी होंगे और प्लूरलिस्ट भी होंगे। तो ये जो है पोलंजा है। पोलंजा जो है वो जाने जाते हैं लुई अल्थुजर के शिष्य के तौर पे स्ट्रक्चरल मार्क्सिज्म के लिए। पोलंजा मिलीबैंड के साथ एक लंबी डिबेट में भी उलझते हैं structural versus instrumental view of the state in capitalist society उसके रूप में। और पोलंजा जो है आ, बाद में जो है एक सोशलिस्ट प्लूरलिस्ट के तौर पे भी आते हैं। पढ़ लीजिएगा इसको। Which of the following is not a feature of Euro communism? अब ये क्वेश्चन एकदम अर्बिट जैसा है, इससे आप अंदाज लगा सकते हैं कि यूरोप में जो कम्युनिज्म है, ये बात शायद ये करते हैं उस यूरोप की जो लिबरल है, मतलब वेस्ट साइड यूरोप, तो वहां पे सिंगल पार्टी सिस्टम नहीं है, रिजेक्ट करता है, डिक्टेटरशिप और प्रोलेटेरिएट नहीं मानते हैं, और मल्टी पार्टी सिस्टम होती है, और ट्रेड यूनियन को तो कोई रिजेक्ट करता नहीं किसी भी कंट्री में, चाहे वेस्ट या ईस्ट यूरोप में। तो ये तो ऑड वन आउट तो बहुत आसान है ये।
टेन, दस नंबर क्वेश्चन देखिए, who among the following coined the term deliberative democracy. ये स्टार क्वेश्चन मैं मानता हूँ क्योंकि कई, मतलब पहली बार मैंने इस टाइप का देखा कि हु कॉइन, और ये इतना अच्छा है कि कई एग्जाम में आपको पूछ सकते हैं। और ये जो हैं वो जोसेफ बेसेट हैं। जोसेफ बेसेट, अ, ने कहाँ पे ये किया है, आप ये बुक देख सकते हैं, deliberative democracy the majority principle republican government में। डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है कि पीपल जो हैं हर मामले पे वो एक फ्री डेलिबरेट करते हैं। डेलिबरेशन का मतलब डिस्कशन नहीं होता है, जहां पे कि आप अपने अपने आर्गुमेंट को करते हैं, ये डेलिबरेशन नहीं है। जहां पे कि आप बिना किसी प्री डिफाइंड प्रेफरेंसेस के ओपन माइंड से जब आप बात को समझने के लिए जब डिस्कशन करते हैं तो उसको डेलिबरेशन कहते हैं। जब जैसे टीवी पे जो आप डिबेट देखते हैं वो डेलिबरेशन नहीं है, सभी अपने अपने बात को कहते हैं, वो दैट इज जस्ट आप अपनी बात को नरेट करते हैं। डेलिबरेशन में क्या होता है कि आप अपनी बात नहीं कहते, सुनते हैं, फिर अपनी बात कहते हैं और एक नतीजे पे पहुंचते हैं। तो उस टाइप की डेलिबरेशन से जब डेमोक्रेसी चलती है तो उसको डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी कहते हैं, सिटीजन के deliberations. Who among the following is the author of the book The Revolt of the Masses? ये भी बहुत स्टार क्वेश्चन है क्योंकि आपको जानना चाहिए कि लिखने वाले जोसेफ ऑर्टेगा गैसेट थे, जो कि थ्योरी ऑफ मासेस के लिए जाने जाते हैं, पॉलिटिकल फार्मूला के लिए जानते हैं, one of the elite, elite theory thinker, जिन्होंने कि इलीट थ्योरी दिया, मतलब कि जो रूल होता है ऑलवेज एक इलीट क्लास का होता है, बाकी मासेस तो जस्ट उसके फॉलोअर होते हैं। तो इसके बारे में और पढ़ लीजिए गैसेट के बारे में। यहाँ पे पैरेटो दिखते हैं, ये भी इलीट थिंकर हैं। जोसम शुम्पीटर की जो डेफिनेशन आपने देखी वो भी इलीट डेफिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी कहलाती है। रॉबर्ट माइकल ने, अ, दिया था आयरन लॉ ऑफ ओलिगार्ची, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट थिंकर हैं इलीट थ्योरी के। Which of the following scholar considered the thought of John Rawls as Gladstonian and Spencerian? Spencer तो, अ, हर्बर्ट स्पेंसर जिन्होंने कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट दिया था, तो उस टाइप की बात, आ, मतलब चलिए ये तो अरबिट है, ये कहने वाले जो हैं इसका स्पेलिंग गलत है, ब्रायन बैरी हैं जो कि एक मोरल एंड पॉलिटिकल फिलोसफर हैं, उनकी जो बुक है ये सब देख लीजिए। लेकिन ये क्वेश्चन तो अरबिट है कि किसने कहा था, ये पकड़ना तो बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन एटलीस्ट हर्बर्ट स्पेंसर के बारे में जान लीजिए, ब्रायन बैरी के बारे में जान लीजिए। अब यहाँ रीजन एजर्सन है। एक बात मैं बता दूं कि इस पूरे पेपर में ऑलमोस्ट सारे रीजन एजर्सन का जो आंसर है वो सीधा 3 है, मतलब वो both A and R are true and R is correct explanation, और कुछ है ही नहीं।
इवन जो स्टेटमेंट भी जो क्वेश्चन पूछा है उसमें भी दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो मतलब एक तरह का फार्मूला है, आप बिना सोचे समझे देख सकते हैं कि दोनों सही है, तो बस पढ़ लीजिए। C B Macpherson characterized early liberalism as possessive individualism, इस बुक में उन्होंने ये बात कही थी। ये तो मैं इतनी बार बता चुका हूं कि आज मैं नहीं बता रहा हूं। मतलब स्वार्थी individualism, early liberalism of Hobbes and Locke. Reason दिया है, it regarded the individual as the proprietor of his own person और capacities owing nothing to society for them. मतलब हम कुछ भी ओ नहीं करते सोसाइटी को, जो मेरा है मेरा है। इसी बेसिस पे उन्होंने ये कहा था, ठीक है, तो ये सही है। Who among the following has given view that in France Bonapartism, वहां के लुई बोनापार्ट जो थे किंग थे, was an opportunistic and populist alliance between part of bourgeoisie and part of proletariat to secure legitimacy for the regime. तो जहां भी बोनापार्ट का आएगा, फ्रांस के रिवॉल्यूशन का आएगा, वहां कार्ल मार्क्स को आप याद कर सकते हैं, उनकी इस बुक को याद कर सकते हैं, the eighteenth Brumaire of Louis Bonaparte. तो मार्क्स ने लिखा था, तो आप इसको गेस कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे सारे मार्क्सिस्ट हैं। In which of its national congress the Chinese, अभी चलिए हिंदी में बोलते हैं, ये तो इतना अर्बिट है कि मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। कौन से अपने नेशनल कांग्रेस जो पीपल्स कम्युनिस्ट पार्टी की होती है कन्वेंशन साल में एक दो बार, उसमें उन्होंने जो है मार्केट इकोनॉमी को अपनाया था। तो I don't know how they can ask this type of question. Who among the following reiterated, reiterate मतलब फिर से कहा, reiterating Thomas Aquinas categorically assert that authority and power is derived from God. यहाँ पे देखिए ये तो बहुत अर्बिट है कि इन्होंने कहा, अब ये, ये तो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन थॉमस एक्विना को जरूर याद कर लीजिए, कई एग्जाम में पूछा जाता है। ये थॉमस एक्विना जो है थर्टीन सेंचुरी में थे और मिडिवल काल के यूरोप के बहुत बड़े थिंकर माने जाते हैं। इन्होंने फाइव प्रूफ ऑफ गॉड दिया। गॉड को ये हर जगह इन्वोक करते हैं, इनके लिए मानव का खुशी है गॉड के बारे में मनन करना, कंटेम्पलेट करना। एंड कई कई इनके और थॉट आप देख सकते हैं, जस्ट वॉर पे भी इनके थॉट हैं, कानून पे थॉट हैं, और बहुत चीज़ों पे आप पढ़ना चाहिए इसको। Who among the following thinkers warns that price of erosion of all natural authority in society is the increasing military dominance domination of government? तो इस टाइप की बात की नेचुरल अथॉरिटी का इरोजन से जो है मिलिटराइजेशन बढ़ रहा है, ये कहने वाले कोई ना कोई फेमस जो है कंजर्वेटिव थिंकर होंगे, और इससे बड़े यहाँ पे कोई कंजर्वेटिस्ट नहीं है एडमंड बर्क से, इसलिए ये गेस कर सकते हैं आप और यही सही है।
Which of the following are the purpose of the constitution? अब यहाँ पे देखिए क्या है कि ऐसे जितने क्वेश्चन इस पेपर में है ना, उन सब का आंसर है all, all of the above. तो यहाँ पे देखिए एम्पावर करना स्टेट को, एक वैल्यू देना है पूरे कंट्री के लिए, यूनिफाइंग वैल्यू एंड गोल, ये सब तो ठीक है, बट लेजिटिमाइज करना रिजिम को, चलिए ठीक है, अब मतलब ठीक है, यदि कोई कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है तो लेजिटिमेट गवर्नमेंट है, तो ए बी सी। अब यहाँ पे देखिए थॉमस पेन की बुक के बारे में है, who among the following thinkers asserted that if politicians are allowed to use their judgment, they will use this advan-, to this advantage to pursue their own self interest. मतलब उनको कोई भी यदि निर्णय लेने दिया जाएगा तो अपने बारे, अपने खुद के स्वार्थ के लिए लेंगे निर्णय। Government without constitution is power without right. तो ये जो लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है, government without constitution is power without right. Right मतलब आपको जो अधिकार मिलते हैं, यदि कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है तो आपको राइट्स भी नहीं है, वो आर्बिट्रेरी गवर्नमेंट है। थॉमस पेन जिन्होंने लिखा था the right of man and common sense भी, 1791। Consider the following statement of A V Dicey about constitution. अब ये आप पढ़ लीजिएगा, मतलब ये रूल ऑफ लॉ पे, कोई व्यक्ति लॉ से ऊपर नहीं है, एंड फिर जो है ब्रिटेन के बारे में है कि पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी और कॉमन लॉ इसके दो पिलर हैं, ब्ला ब्ला, ये दोनों ही सही हैं, बिल्कुल लगता ही है। ए वी डाइसी को आप जानते हैं रूल ऑफ लॉ के लिए, इन्होंने बहुत फेमस बुक लिखा था the law of the constitution. इस बुक के बारे में पूछा जाता है, and who is the father of rule of law या ब्रिटिश कॉमन लॉ, ये सब A V Dicey. According to Pennock and Smith, अब ये नाम पे मत जाइए, क्वेश्चन उतना डिफिकल्ट नहीं है। Whoever has said, which of the following are the essential elements of constitutionalism? वहां था कॉन्स्टिट्यूशन, यहाँ है constitutionalism, ism. The constitution as an embodiment of essential institution, बिल्कुल सही है। The constitution as restraint upon political power, ये घेरे में बांधता है सरकार को, आपको राइट देता है। The constitution as the director of development, आप देखिए डीपीएसपी हमारे यहाँ जैसे है। The constitution as the as an organizer of political authority, कैसे पॉलिटिकल अथॉरिटी ऑर्गेनाइज हुई है, स्टेट सेंटर, उसका रिलेशन, तो सभी सभी सही है। 22 देखिए, who among the following scholars has presented the idea of delegative democracy. पहले तो इसमें डेलीगेटिव डेमोक्रेसी क्या होती है, जब सिटीजन अपनी अधिकार जो है डेलीगेट कर देते हैं पॉलिटिशियंस को, लीडर को, तो जो शुम्पीटर कहते हैं, मतलब आपने अपनी सत्ता सौंप दी इलीट के हाथों में, और यदि इलीट उसका जो है थोड़ा ज्यादा फायदा उठा ले और बिल्कुल आपको दरकिनार करके आपके ऊपर सुपर छा जाए, तो वो डेलीगेटिव डेमोक्रेसी, मतलब it is not a good democracy. Delegative democracy, guided democracy, ये सब फ्लॉड डेमोक्रेसी मानी जाती है, मतलब नॉट गुड डेमोक्रेसी। ये कहने वाले तो चलिए ठीक है, याद कर लीजिए, गुलिरेमो ओ डोनाल्ड, आई थिंक ये लैटिन अमेरिकन थे। Consider the following statement about Joseph Elias Schumpeter. अभी हम लोगों ने देखा शुम्पीटर की जो थॉट थी कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, डेमोक्रेसी। तो Schumpeter draw an analogy between political behaviour and market behaviour. अभी तो जस्ट हमने डिस्कस किया, where leaders compete for people's vote, the vote having the same importance as money in the market. He perceives a division between political activists and passive electorate as a key to a strong, efficient government. दोनों ही बिल्कुल कॉमन स्टेटमेंट है और सही है, एक बार और पढ़ लीजिएगा। 24 देखिए, फ्रांसिस फुकुयामा का यहाँ जिक्र है, आप जानते हैं एंड ऑफ हिस्ट्री थीसिस लिखने वाले, the end of history and the last man. तो according to Francis Fukuyama, the strength of liberal democracy in comparison to its rival communism and fascism becomes apparent because it has created a better mechanism for proper recognition of ordinary people. कौन कहेगा नहीं, ये तो उनका है थीसिस। रीजन दिया है, democracy today has become as much a necessity for economics as it has been for politics, and that implies issue of development, economic equality, civil and political rights have to be guaranteed by any government. जैसा मैंने बोला एज ए फॉर्मूला, इसके सारे रीजनाइजेशन का आंसर जो है वो है कि दोनों सही हैं और आर उसको एक्सप्लेन करता है। तो जस्ट आपको नॉलेज दे रहा है, पढ़ के निकल जाइए। Who among the following has given the concept of stationary bandit, मतलब ठहरा हुआ डकैत, टू डिफाइन ऑटोक्रेट। जो ऑटोक्रेट है वो ठहरा हुआ डकैत है, कोई लूट के भागता नहीं है, कंटिन्यूअस आपके सामने है और लगातार लूट रहा है। ये कहने वाले जो हैं ये मैनकर ओल्सन हैं। तो मैनकर ओल्सन ने ये जो बुक लिखा था, मैनकर ओल्सन पढ़ लीजिएगा, ये कहाँ पे एक पर्टिकुलर बुक में इन्होंने जो है मैनकर ओल्सन ने, सोशोलॉजिस्ट, उन्होंने ये डिस्क्राइब किया था इस तरह के ऑटोक्रेट को, जैसे अफ्रीका में जैसे हैं, लैटिन अमेरिका में as a stationary bandit. Who among the following thinkers coined the term sultanism या sultanism to define authoritarian regime? ये भी ऑटोक्रेट और ये और ये जो है मैक्स वेबर ने किया था इस बुक में, इकोनॉमी एंड सोसाइटी। ये बुक इतनी इंपॉर्टेंट है, ये टर्म तो चलिए ठीक है एक बार आप याद हो जाए कभी आप भूलेंगे नहीं, लेकिन यहाँ पे आपको साथ ही दिखते हैं एग्जिस्टेंशियलिज्म के बेंजामिन बार्बर भी दिखते हैं, ये भी एक तरह के लिबरल, क्रिटिक लिबरल थिंकर हैं। हाना आना आर्डेंट दिखती हैं जिन जो कि बहुत ही फेमस एक तरह की थिंकर है, मल्टी डायमेंशनल, उनको आप किसी श्रेणी में नहीं रख सकते हैं। Sultanism is a form of authoritarian government characterized by extreme personal presence of the ruler in all elements of govern, governance. अभी आप जैसे कि सऊदी अरब सब में देख सकते हैं, सुल्तानिज्म है भी और it's like that.
Who among the following is the author of the book Totalitarian and Authoritarian Regime? ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके जो थिंकर हैं वो बहुत अननोन है, जुआन जुआन जोज लिंस। तो एक बार याद कर लीजिए, इसका दो दो बार यहाँ जिक्र आया है, तो ये पूछ रहे हैं तो हो सकता है किसी और एग्जाम में भी पूछा जाए। वैसे टोटलिटेरियन पे जो सबसे जो इंपॉर्टेंट बुक है वो आना आरेंट की है। In which of the following countries the, the unitary government system exists? Germany को छोड़ के सब में, जर्मनी फेडरल है, ये जितने नॉर्डिक कंट्री हैं, स्वीडन, नॉर्वे, नॉर्दर्न फिनलैंड, ये जो है यूनिटरी हैं। Who among the following termed federal system as self rule plus shared rule? मतलब कि जैसे सेल्फ रूल क्या है, मतलब जो स्टेट है या जो लोअर गवर्नमेंट है वो अपने ऊपर खुद भी शासन करते हैं और वो शेयर भी करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ। ये कहने वाले डैनियल एलाजार हैं। ये ना मैंने अपने, मैं, मैंने अपनी वीडियो में भी इसका जिक्र किया था, इन्होंने काफी काम किया है फेडरल सिस्टम पे। केसी वियर यहाँ पे दिखते हैं जिन्होंने इंडियन फेडरलिज्म को क्वाजाई फेडरल डिक्लेयर कर दिया था। Which of the following country is not an example of parliamentary system of government? आप अच्छी तरह जानते हैं इसको ऑड वन आउट कि रसिया प्रेसिडेंट पुतिन है, वहाँ प्रेसिडेंशियल फॉर्म है, इसका मतलब यही होगा और तो ये तीनों जो है पार्लियामेंट्री फॉर्म होंगे। आपको लगता होगा कि जर्मनी कैसे पार्लियामेंट्री हो, तो चांसलर है, पढ़ लीजिएगा क्यों पार्लियामेंट्री है, नाम वहां पे चांसलर है। Which of the following scholar criticized the presidential system and stated that dual democratic legitimacy, dual मतलब प्राइम मिनिस्टर भी है और प्रेसिडेंट भी है, confuses voters and inhibits, मतलब इनहिबिट मतलब रोकता है अकाउंटेबिलिटी। तो ये कहने वाले अगेन वही लिंज हैं जिन्होंने टोटलिटेरियनिज्म पे लिखा था, जुआन जोस लिंस। अब ये पढ़ लीजिएगा, ये दोनों ही पढ़ लीजिए। Which of the following thinkers argued that separation of power is really just the convenience of the legislature, not the immutable dogma, जिसको मिटाया ना जा सके। It can never be practical in the harsh sense. मतलब जो सेपरेशन ऑफ पावर है एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी, लेजिस्लेचर, जो कि मॉन्टेस्क ने दिया था कि लिबर्टी सिटीजन की बनी रहे, उसको यहाँ पे क्रिटिसाइज कर रहे हैं लास्की कि प्रैक्टिकल में ये संभव होता नहीं है। लेजिस्लेचर चाहता है कि एग्जीक्यूटिव जो है उससे सेपरेट रहे, उसको अधिकार दे, लेकिन ये लास्की ने इसलिए कहा होगा कि जो पार्लियामेंट्री फॉर्म में तो लेजिस्लेचर एक तरीके से एग्जीक्यूटिव से दब ही जाता है, because executive legislature से निकलता है और जो एग्जीक्यूटिव का हेड होता है, जो प्राइम मिनिस्टर, वो लेजिस्लेचर का भी हेड हो जाता है। लास्की की यहाँ पे कुछ बुक अभिषेक ने ये जुटाया है, आप देख लीजिए, एक grammar of politics, liberty in modern state, state theory and practice. Laski जो है एक लेफ्ट लिबरल थिंकर माने जाते हैं, प्लूरलिस्ट भी, प्लूरलिस्ट भी।
Consider the following statement about USA 38 President Ford, Rudolph Ford. अब ये क्यों हम जाने एक पर्टिकुलर प्रेसिडेंट के बारे में, कोई भी स्टूडेंट क्यों जाने, बट चलिए ठीक है। इसमें एक खास बात है कि Ford was the only nominated president of USA. तो चलिए एक इंपॉर्टेंट है, वन तो करेक्ट है, टू करेक्ट नहीं है कि वो पहले स्पीकर थे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, जो वहाँ लोअर हाउस को बोलते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, जो अपने यहाँ का लोकसभा है, वहाँ के अपर हाउस जो अपने यहाँ का राज्यसभा है कहलाता है सीनेट। दोनों मिलके हमारे यहाँ कहलाते हैं संसद या पार्लियामेंट, और वहाँ कहलाते हैं कांग्रेस। कांग्रेस कोई पार्टी का नाम नहीं बल्कि पार्लियामेंट को वहाँ कांग्रेस कहते हैं। So only one is correct. Who among the following thinkers has used term elected kings with the name of the president for Latin American president? जो लैटिन अमेरिका में जो प्रेसिडेंट है वो एक तरह का इलेक्टेड किंग है और कुछ नहीं है, कहने को प्रेसिडेंट हो तो हैं तो राजा। तो ये तो चलिए मतलब अर्बिट क्वेश्चन अर्बिट जवाब, Simon Bolivar. The more influence the opposition has over policy making in parliamentary system is referred by A Lijphart. कैसे पढ़ेंगे? लिजफा, लिजफा एज, तो लिप या इसको ऐसे पढ़ लीजिए लिजफाट, तो लिजफाट एज। तो ये जो है यदि अपोजिशन, जैसे मान लीजिए कभी अपोजिशन में कांग्रेस है, यदि उसकी बहुत ज्यादा से हो जाए पब्लिक पॉलिसी बनाने में, तो आप क्या बोलेंगे, एक तरह का इनफॉर्मल सेपरेशन ऑफ पावर है between the ruling party and the opposition party. लिस्फा जो है वो नोन जाने जाते हैं कंसोसिएशनल मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी के लिए, जैसे बेल्जियम में है, साउथ अफ्रीका में है, जहाँ की पावर शेयरिंग होती है। डिफरेंट जो कम्युनिटीज हैं वो इस तरीके से वहाँ पे अरेंज्ड हैं कि कोई मेजोरिटी शासन नहीं हो सकता है, जैसे कि इंडिया में है कि हिंदू एटलीस्ट 84% हैं। मान लीजिए कि ऐसा किसी कंट्री में, जैसे बेल्जियम में है कि डच और फ्रेंच बोलने वाले जो हैं 60-40 हैं, तो फिर वहाँ केवल एक ही हो सकता है कि आप पावर को जो है शेयर करें, इसको कंसोसिएशनलिज्म कहते हैं। उसकी जो थिंकर हैं वो आर्नल्ड लिफार्ट, लिजफार्ट। Consider the following statement about legislature. Legislature are famous for debate and reasoned consideration of the diverse viewpoint they embrace. आज ही आपने देखा लोकसभा में कैसे डिबेट हुई, तो ये तो बिल्कुल कॉमन क्वेश्चन है। Their internal working are supposed to be subject to monitoring from outside actor. Why? मेरा क्वेश्चन है क्यों, क्यों जो है किसी लेजिस्लेचर के वर्किंग को इवन इंडिया में भी अलाउड नहीं है, हाउस के अंदर जो होता है उस पर किसी का कंट्रोल नहीं है। मेरे अनुसार से गलत होना चाहिए, लेकिन इसका ऑफिशियल आंसर दिया है बहुत करेक्ट, इसलिए मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूँ। इसका होना चाहिए only one correct.
द क्लास मतलब अमीर गरीब is the basis of representation in the upper chamber of its legislature. किस, किस कंट्री के अपर जो चैम्बर है, जैसे अपने यहाँ राज्यसभा है, वहां पे क्लास के बेसिस पे रिप्रेजेंटेशन होता है, वो है हाउस ऑफ लॉर्ड्स। नाम ही है लॉर्ड्स, मतलब अमीर लोगों का। Which of the following thinker reconciled judicial review with democratic theory and called it counter majoritarian difficulty? Very difficult. ये जरूर है कि ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जुडिशियल रिव्यू जो है वो काउंटर मेजोरिटेरियन है, तो उसके चलते हम ये मुसीबत उठाते हैं, लेकिन अलेक्जेंडर बाइकल ने कहा, इसके बारे में यहाँ पे कुछ चीजें लिखी है, पढ़ लीजिए। Who among the following scholars has given his view that in USA Supreme Court the political process of appointing judges ensured that the court acted in line with, मतलब वहां पे देखिए क्या होता है कि वहां ये क्वेश्चन ये कर रहा है कि अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट में जो पार्टी लाइन पे जो अपॉइंटमेंट होती है ना, मतलब जजेस का अपॉइंटमेंट वहां पे प्रेसिडेंट करते हैं और वो उसी जज को करते हैं जो उनकी पॉलिटिकल पार्टी के आइडियोलॉजी से मैच करते हैं। तो इस टाइप की जो प्रोसेस है उस पर अपना व्यू किसने दिया है, तो ये देने वाले जो हैं वो रॉबर्ट डैल हैं, जो कि पॉलीआर्ची उन्होंने लिखा और अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम को उन्होंने समझने की पूरी कोशिश की है। इसी से जुड़ा हुआ इनफैक्ट ये जो सवाल है ये इसको एक्सप्लेन करता है। यदि ऐसा होगा तो वहां जजेस किस बेसिस पे फैसला करेंगे, उनका जो एटीट्यूड है, जो ओरिएंटेशन है आइडियोलॉजिकल, उसके बेसिस पे फैसला करने लगते हैं। जैसे अभी आपने देखा कि एबॉर्शन लॉ को जो उन्होंने एबोलिश किया, क्योंकि अब कंजर्वेटिव जो है वहां मेजोरिटी में रिपब्लिकन पार्टी के द्वारा अपॉइंटेड जजेस हो गए हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो उन्होंने लिबरल जजेस की जो सुप्रीम कोर्ट थी उसके उसको पलट दिया। तो इसको attitudinal model of judicial decision making कहते हैं, जो यूएसए में हो गया है बिकॉज ऑफ दिस। मतलब जज जो है वो आइडियोलॉजिकली न्यूट्रल नहीं रह गए हैं। Who among the following scholars has given a view about British political parties that Conservatives and Labour Party are same in distribution of power within? मतलब अपने अंदर में जो उनका पावर डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक जैसा है। ये कहने वाले रॉबर्ट मैकेंजी है, जिन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज पे काफी काम किया है। यहाँ पे जो है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं। Which of the following term is used by Maurice Duverger for political party? तो पॉलिटिकल पार्टी को एक कम्युनिटी कहते हैं, और इससे इंपॉर्टेंट है कि पॉलिटिकल पार्टी के जो क्लासिफिकेशन है पार्टी स्ट्रक्चर का, उसको उन्होंने चार पार्ट में बांटा है, party as caucus, as branch, as cell and militia. इसको पढ़ लीजिएगा और ये कई एग्जाम में पूछा जाता है। Duverger.
Who among the following scholars called most political parties as catch all party? ये बहुत आसान क्वेश्चन है, ऑटो क्रिकहैमर। कुछ ही क्वेश्चन इसमें है जो कि बिल्कुल नोन है और जाने हैं, उसमें से एक ही है। Who among the following is the author of the book The Logic of Collective Action, Public Goods and Theory of Groups? तो अगेन मैनकर ओल्सन यहाँ पे आपको देखते हैं, एक बार और आपने देखा है तो यही उन्होंने लिखा। ये बुक उनकी बहुत फेमस है, The Logic of Collective Action. Which of the following is not a feature of pressure group? ये सब बहुत वेग क्वेश्चन है। इसकी मेंबरशिप चलिए वॉलेंट्री होती है, यूनिवर्सल होता है नेचर में, इंडेफिनिट टेन्योर होता है, सेल्फ इंटरेस्ट अनस्पेसिफाइड नहीं, स्पेसिफाइड सेल्फ इंटरेस्ट होता है प्रेशर ग्रुप का, तो ठीक है। Which of the following are the features of the associational pressure group according to Jean Blondel? Jean Blondel ने भी काफी काम किया है, इसी तरह का जो है गैब्रियल आलमंड ने भी दिया है, एसोसिएशनल, इंस्टीट्यूशनल, एनोमी एंड इस टाइप के इंटरेस्ट ग्रुप। तो एसोसिएशनल इंटरेस्ट ग्रुप के इसमें से जो फीचर हैं ये तीनों यहाँ पे दिया गया, तो जस्ट आप देख लीजिए। Aim based relationship, voluntaristic relationship, formal organisation, बस आप पढ़ लीजिए इसको और आगे जाके देखना है तो मैं क्वेश्चन मार्क कर देता हूँ। The National Association for the Advancement of Colored People is the interest group of which of the following country? आप ये गेस कर सकते हैं कि इस टाइप का कलर्ड पीपल तो अमेरिका में ही होगा, तो USA. Which of the following act is not mentioned in Article 395 of the Constitution? अब जो है कॉन्स्टिट्यूशन पे 10-12 क्वेश्चन है, वो भी थोड़े से टफ, थोड़े क्या बहुत अच्छे खासे टफ लेवल के हैं, लेकिन आपको ये ज्ञान देते हैं। आर्टिकल 395 में इसमें से कौन सा एक्ट का जिक्र नहीं है? आर्टिकल 395 जो यहाँ लिखा, लिखा भी गया है, कई एक्ट को, पहले के एक्ट को रिपील करने की बात करता है कि अब इसको हटा देंगे। उसमें 1935 के एक्ट बात करता है, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट की बात करता है, इसकी भी बात करता है, इसकी बात वो नहीं करता है। Who among the following appointed B N Rao as constitutional adviser to the Constituent Assembly? Important ये है कि बी एन राव जो है कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे, किसने किया वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये यहाँ पे नॉन इंपॉर्टेंट पूछ रहे हैं, इंपॉर्टेंट बात की इंफॉर्मेशन दे दिया है, उसको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया ने अपॉइंट किया था। ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में आता है कि द ऑफिस ऑफ प्रॉफिट जो टर्म है वो फंडामेंटल राइट वाले सेक्शन में किस आर्टिकल में मेंशन्ड है? ये आर्टिकल 18 में मेंशन्ड है। कहाँ? ये देखिए मैंने सीधा कॉन्स्टिट्यूशन से कॉपी करके दिया है। No person who is not a citizen of India Shall, while he holds any office of profit or trust under the state, except without the consent of the president, any title from any foreign state. तो इस तरह की बात जो है एबोलिशन ऑफ टाइटल वाले में लिखी हुई है, तो office of profit. By which of the following constitutional amendment act the term reasonable restriction was inserted in clause 2 of article 19? ये बहुत ही अच्छा और आसान मीडियम लेवल का क्वेश्चन है। फर्स्ट अमेंडमेंट नेहरू जी के टाइम में पहला अमेंडमेंट जो जून 1951 में होता है और उसी में हमारे जो राइट टू फ्रीडम है आर्टिकल 19 उसको बहुत कर्टेल कर दिया जाता है, बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगा के, जिसको रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस कहा गया। As mentioned in Article 37 of the Constitution of India, directive principle of state policies are fundamental in the governance of the country. ऐसा लिखा हुआ है सीधा, तो कॉन्स्टिट्यूशन से लिखा है तो आपको बस लेना है, इसको रट लीजिए। Which of the following word is not mentioned in Article 51 AG of the Constitution of India? It's such a difficult thing, कैसे याद रखेंगे? उसमें लिखा हुआ है कि हम सबको सिटीजन को प्रिजर्व और बचाना है forest, lake, river, wild life. तो वाइल्ड लाइफ में क्या एनिमल नहीं आ गया? लेकिन एनिमल वर्ड नहीं है तो इन्होंने कहा है कौन सा वर्ड नहीं है। Absurd. Any other territory comprised within the territory of India but not specified in the first schedule of the Constitution of India is known as, again so orbit. और इसका आंसर भी वैसा ही है यूनियन टेरिटरी। मैं तो कह रहा हूँ थोड़ा रिसर्च कीजिए, मैं नहीं कर पाया क्योंकि बहुत थकाने वाला एक्सरसाइज है। ये क्या कहना चाहता है, क्यों ये क्वेश्चन है। Under which of the following article of the Constitution of India the legislature of the state may establish the contingency fund of the state? ये क्वेश्चन अच्छा है लेकिन डिफिकल्ट है। आर्टिकल 267 में जो है कंटिजेंसी फंड की बात है। वन कंटिजेंसी फंड मतलब 267(1 जो है कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया है और 2 जो है कंटिजेंसी फंड ऑफ स्टेट है। कंटिजेंसी फंड क्या होती है? ये कंसोलिडेटेड फंड के साथ में चलती है। कंटिजेंसी फंड से कहीं भूकंप आ गई, बाढ़ आ गई, कोई आपदा आ गई, तो ये राष्ट्रपति के हाथ में पावर होती है ऑफकोर्स, मतलब प्राइम मिनिस्टर सलाह देते हैं। उससे इमीडिएट जो है बिना बहुत ज्यादा पार्लियामेंट के कोई सैंक्शन नहीं चाहिए होता है, उससे पैसे निकाल के आपदा में खर्च किया जा सकते हैं। कंटिजेंसी, कंटिजेंसी का मतलब ही आपदा होती है। Under Article 276 of Constitution of India, the state legislature can make law related to tax on which of the following? तो ये देख के लगा कि प्रोफेशन पे, ट्रेड पे, एम्प्लॉयमेंट पे, इन सब पे तो स्टेट ही बनाती है, तो ये सभी सही है। आर्टिकल 276 में लिखा लिखा हुआ भी है।
In which of the article of Constitution of India is the provision related to the audit and accounts of panchayat? तो ये तो याद रखना है, मैं सभी स्टूडेंट को बोलता हूँ कि 243 के A B C D E F सब रट ले, तो ये ठीक है, difficult but not unexpected. Under the provisions of the Constitution of India, there shall be constituted in every state the district level a district planning committee. ये आर्टिकल 243 ZD में लिखा है, मैंने यहाँ पे लिखा है। To consolidate the plan prepared by the panchayat in the district. Second क्या है, to prepare a draft development plan for the district as a whole. मेरे हिसाब से ये दोनों ही गलत हैं, तो ये होना चाहिए, लेकिन इसका ऑफिशियल आंसर अलग है, क्योंकि ये केवल पंचायत के लिए नहीं है, पंचायत एंड म्यूनिसिपैलिटी दोनों के लिए डिस्ट्रिक्ट में, क्योंकि एक डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे पंचायत पड़ सकते हैं और बहुत सारे म्यूनिसिपल एरिया पड़ते हैं। तो एक डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी का जिक्र है आर्टिकल 243 ZD में, जो पूरे डिस्ट्रिक्ट के जो पंचायत एंड म्यूनिसिपल एरिया है उनका कंबाइंड एक प्लान बनाए, तो इसीलिए सही आंसर होगा this, both wrong. Under the provisions of Constitution of India, the chairperson of Metropolitan Planning Committee forward the development plan to which of the following? पहले ये समझिए कि ये डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी से कैसे अलग है। मेट्रोपॉलिटन एरिया उसको कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, जो 10 लाख से अधिक शहरी एरिया है, जो एक से अधिक डिस्ट्रिक्ट में फैल जाता है और दो या दो से अधिक म्यूनिसिपैलिटी और बहुत सारे पंचायत भी उसके आसपास एरिया में उसके अंदर में रहते हैं, तो इसको मेट्रोपॉलिटन एरिया कहते हैं। और पूरे मेट्रो, चूंकि अब डिस्ट्रिक्ट से भी आगे चला गया, तो उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 243 ZE में जस्ट उसके बाद जो ZD के बाद ये है कि there shall be metropolitan planning committee, जो पूरे मेट्रोपॉलिटन एरिया में जितने शहरी और पंचायत पड़ते हैं उनकी वो एक कंबाइंड प्लान के लिए, और ये कमेटी अपनी रिपोर्ट स्टेट गवर्नमेंट को सौंपती है। ये लिखा हुआ है, यहाँ पढ़ लीजिए। After the conclusion of the presidential address, who among the following laid the authenticated copy of the address on the table of the Lok Sabha? तो ये तो एक ऑफिशियल काम है, तो एक ऑफिसर होता है जिसको सेक्रेटरी जनरल ऑफ लोकसभा कहते हैं, जो हेड होता है ब्यूरोक्रेसी का, वो इसको ले करते हैं। ये पढ़ लीजिएगा। इंपॉर्टेंट ये है, इसमें दो तीन बातें जानना, शायद ये आर्टिकल 87 में है, ये चीज देख लीजिएगा <clears throat> कि प्रेसिडेंट जो इंडिया के होते हैं वो हर जब लोकसभा कंस्टिट्यूट होती है तो पहला सेशन और हर साल का जो फर्स्ट सेशन होता है उसमें वो दोनों हाउस को वो ज्वाइंटली एड्रेस करते हैं। ये सेशन को कोई प्रिजाइड नहीं करता है, जैसे ज्वाइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट नहीं माना जाता जहां स्पीकर प्रिजाइड करता है। ये चीज को ध्यान रखना चाहिए।
Who among us the following were not members of parliament at the time of their appointment as Prime Minister of India? ये स्टार क्वेश्चन है, बिल्कुल जानना चाहिए कि एस डी देवगौड़ा और पी वी नरसिम्हा राव एमपी नहीं थे। और ये भी आपको जानना चाहिए कि एमपी होना जरूरी नहीं है प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए, छह महीने के अंदर आपको एमपी बन जाना है। So A and B. Who among the following are the members of the Executive Committee of the National Defence Fund in India? बहुत डिफिकल्ट, जानने की जरूरत भी नहीं, तो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर छोड़ के ये तीनों होते हैं, इसके बारे में यहाँ पढ़ लीजिएगा। Who among the following was the first Union Cabinet Minister without portfolio in independent India? क्यों जानना है, लेकिन चलिए क्विज जैसा है, तो Gopal Swami Ayyangar, minister without portfolio, इसका मायने क्या होता है? कोई काम नहीं, बस minister. Who among the following fix the date for the choosing of the deputy speaker of Lok Sabha? Choosing the election होगा तो ये जो है स्पीकर करता है, तो जस्ट जान लीजिए कि स्पीकर जो है वो डेट चूज करता है, दैट्स ऑल। अब ये बहुत लंबा चौड़ा इंग्लिश में मैं पढ़ देता हूँ कि अब आपको पता है कि कैंडिडेट को अभी ना एफिडेविट करना पड़ता है कि आपकी क्रिमिनल एंटीसीडेंट क्या है, खुद भरना पड़ता है एफिडेविट कि मेरा ये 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 जो है कोई कन्विक्ट हुए हैं नहीं हुए हैं, झूठा भी होगा तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगी। ये कब से उन्होंने शुरू किया? तो 2002 से। तो मैंने लिख दिया है, बस इसको याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये। According to article 128 of the constitution, वो क्या कहता है आप देखिए, attendance of retired जजेस at sitting of the Supreme Court, मतलब कि सुप्रीम कोर्ट में रिटायर्ड जज भी बैठ के फैसला सुन सक, कर सकते हैं यदि कोर्ट में जजेस की कमी हो, लेकिन with the previous consent of the president. वही ये पूछ रहा है कि क्या वर्ड लिखा हुआ है 120 में, previous consent, consent previous sanction नहीं, previous consent. Who among the following has not been the chief justice of India? ये सब तो ठीक है, अब मैंने भी देख लिया कि ठीक है ये तीनों थे, मुझे भी कौन सा याद है और किसी को क्यों याद हो। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि यदि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ट्रांसफर करता है एक जज को एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में, तो किसके सलाह से करेगा? तो of course chief justice of India के सलाह से करेगा, क्योंकि जब दो कोर्ट आ गए पिक्चर में, high court A high court B, तो उसके ऊपर जो अथॉरिटी तो सुप्रीम कोर्ट केवल है, तो उसके सलाह से ही ये ट्रांसफर होती है। लेकिन यदि एक ही जज को ट्रांसफर करना हो एक हाई कोर्ट दूसरे हाई कोर्ट, तो उसके लिए चीफ जस्टिस तो वहां पे हैं, मतलब कोर्ट के विदिन में उस स्टेट के। The Supreme Court of India has delivered its judgement. और इनफैक्ट ये जो ये जो ये जो ट्रांसफर होती है एक हाई कोर्ट जज की दूसरे हाई कोर्ट से, ये जो सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम होता है वही इसकी रिकमेंडेशन देता है।
The Supreme Court of India has delivered its judgment in IC Golaknath another versus Punjab, मतलब गोलकनाथ केस कहते हैं। किस डेट को? मैं कहूंगा इसको मत याद कीजिए किस डेट को, absurd. Consider the following statement given by, लेकिन चलिए मैं पीछे जा रहा हूं, गोलकनाथ केस के बारे में जरूर जान लीजिए। 1967 में ये डिलीवर हुआ था और ये लैंडमार्क केस है क्योंकि इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार ऑब्जेक्ट किया कि पार्लियामेंट को आर्टिकल 368 के तहत जो अमेंडमेंट की राइट है उसमें फंडामेंटल राइट को अमेंड नहीं कर सकते हैं, ये राइट उनको नहीं है। ये, ये बात बहुत बड़ी बात थी उस समय में। बाद में केशवानंदा भारती केस में इसको पलट दिया गया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, फंडामेंटल राइट को भी अमेंड करने का राइट पार्लियामेंट को है, केवल एक लिमिटेशन है कि बेसिक स्ट्रक्चर जो कॉन्स्टिट्यूशन का है उसको आपको नहीं डिस्ट्रॉय करना है, बाकी कहीं भी किसी पार्ट को आप अमेंड कर सकते हैं। 70 देखिए, consider the following statement given by Supreme Court of India about judgment delivered in the S R Bommai case. ये भी एक लैंडमार्क केस है। इसके पहले बहुत ज्यादा आर्टिकल 356 का मिसयूज होता था, सेंट्रल गवर्नमेंट बात बात पे जो है सैकड़ों बार ऐसा हुआ कि स्टेट गवर्नमेंट को डिसमिस कर देती थी कि वहां कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी ब्रेकडाउन हो गया है। ये 94 में इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये दो बातें कही, बहुत सारी बातें कही, लेकिन ये भी कही, the power conferred by Article 356 upon the President is conditional power, it is not an absolute power. और ये जुडिशियल रिव्यू के अंदर है। दूसरा, हम करेंगे इसका जुडिशियल रिव्यू, उसके बाद से बहुत कम हो गई, तो both are correct. On his retirement the जज of high court may be appointed as, ये, ये क्वेश्चन आपको बहुत सोचने पर मजबूर करता है। इसका जवाब ये है कि रिटायरमेंट के बाद एक हाई कोर्ट का जज बन सकता है वीसी, किसी यूनिवर्सिटी का ambassador, governor, head of a committee, commission. अब बताइए, आप जस्ट सोचिए कि यदि एक जज रिटायरमेंट के बाद इतने अच्छे अच्छे पोस्ट ले सकता है और इस सब पोस्ट को देने वाले कौन हैं? सरकार। तो जब वो कुर्सी पे बैठेगा तो सरकार के अगेंस्ट क्या फैसला देते हुए उसकी हिम्मत होगी? मतलब मैं ये, ये कह रहा हूं कि ये नहीं होना चाहिए। एक हाई कोर्ट का जज या सुप्रीम कोर्ट का जज को रिटायरमेंट के बाद कुछ भी नहीं लेना चाहिए, जिससे कि जब वो पद पे रहे तो बिल्कुल वो निष्पक्ष हो। और खास करके क्यों? क्योंकि उसको डे इन डे आउट सरकार के अगेंस्ट फैसला देना होता है। कोर्ट में लोग कब पहुंचते हैं? जब सरकार के अगेंस्ट लोग जाते हैं। यदि सरकार ये सब लेके बैठी हो कैरेट कि आप रिटायर करो आपको हम ये बना देंगे, लेकिन यदि आप अच्छा डिसीजन दो, तो फिर कैसे जुडिशरी निष्पक्ष रहेगी? ये सोचने की बात है। मैं, मैं मेरे मन में ये आने लगा इसको देख करके। तो आंसर तो चलिए ठीक है कि ये सभी हैं।
Which of the following governor of Rajasthan, अब ये राजस्थान वाले जितने भी हैं मैंने छोड़ दिया है, क्वेश्चन आगे देख लीजिए। ये सब जो है राजस्थान है, राजस्थान तो मैंने छोड़ दिया है, अब इसकी तो आप सभी स्टूडेंट को इसकी कोई मतलब है नहीं, ये भी मैंने छोड़ दिया है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है। Under provision of which of the following article of the Constitution of India, Governor can reserve a bill for the consideration of the President of India? तो ये मैंने यहाँ पे उस आर्टिकल को रिप्रोड्यूस भी कर दिया है, आर्टिकल 200। इसके तहत जो है यदि दोनों हाउस से पास, यदि दो हाउस है तो विधानसभा विधान परिषद या एक हाउस, तो उसको भी गवर्नर रिजर्व रख सकता है प्रेसिडेंट के रिकंसिडरेशन के लिए बिल को। ये पावर गवर्नर को है। और इसमें बहुत अजीब है कि आर्टिकल 201 कहता है कि मान लीजिए प्रेसिडेंट बोले कि भाई फिर से लौटा दे स्टेट लेजिस्लेचर को, कहे कि आप थोड़ा इसको रिकंसिडर करो, दूसरी बार भी यदि पास करके भेजे तो प्रेसिडेंट कोई लायबल नहीं है कि वो साइन कर ही देगा, वो उसको फिर रख सकता है। तो बहुत ही सेंटर का बहुत ही सुपर पावर है स्टेट के लेजिस्लेटिव प्रोसेस पे through article 200 and 201। According to rules of procedure and condition, ये भी राजस्थान का है, छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे आइए, which of the following are the dimensions of the concept of international morality. अब इंटरनेशनल मोरालिटी तो एक जनरल शब्द है जो कि इंटर वॉर पीरियड में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर टू के बीच में काफी इंटरनेशनल मोरालिटी की बात होती थी। तो ये सब है, opposition to tyranny, nations to try to find out ways and means to adjust their interest, perpetual peace, nation must pursue moral values. तो ठीक है, जनरल क्वेश्चन है। ये तो बहुत आसान हो, हो सकता है, आप जानते हैं क्लासिकल रियलिज्म को थ्यूसीडिडस से मिला दीजिए, स्ट्रक्चरल रियलिज्म या नियो रियलिज्म जॉन मेर्सियमर जो कि ऑफेंसिव नियो रियलिस्ट हैं, नियो क्लासिकल रियलिज्म फरीद जकरिया हैं, एंड रैशनल चॉइस तो एक ही बच जाता है, मैच कर लीजिएगा। Who among the following is the author of the book Structural Conflict, the Third World Against Global Liberalism? ये बुक भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये थिंकर उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टीफन डे क्रिस्नर, जिन्होंने जो बुक लिखी है organised hypocrisy, sovereignty as organised hypocrisy, very famous book, उसको जरूर उसके बारे में जानिएगा, कई जगह पूछा जाता है। Who among the following scholar prefer the term partial international system for a subsystem? ये क्वेश्चन सब अर्बिट हैं। स्टैनली हॉफमैन केवल जान लीजिए, ये लिबरल, लिबरल, इंटरनेशनल रिलेशन के थिंकर हैं। स्टेफन डे क्रिस्नर रियलिस्ट माने जाते हैं।
Which of the following thinker argue for revising Marx's ideal of withering away of the state that it should be freed from earlier claim about socialist internationalism and the dictatorship of the proletariat? अब ये क्वेश्चन जितना अर्बिट है इसका जवाब भी उतना ही अर्बिट है कि जैक्स डेरिडा ने कहा है। जैक्स डेरिडा जो है पोस्ट मॉडर्निस्ट थिंकर हैं। I don't know ये सही है या गलत है, मैं आपके लिए छोड़ जाता हूँ। Which of the following thinker is associated with the functionalist sociological approach in international politics? ये क्वेश्चन स्टार क्वेश्चन है क्योंकि फंक्शनलिज्म और फंक्शनल इंटीग्रेशन इन सब के जो बहुत बड़े थिंकर जो हैं डेविड मेटर्नी हैं, एक लिबरल थिंकर। इसके आगे फिर आया कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस कोहेन और नए का, लेकिन उसके पहले functionalist approach was very important in liberal internationalism. Reason assertion आपको पता है, आंसर तो थ्री ही होगा। अलेक्जेंडर वेंड जो कि एक कंस्ट्रक्टिविस्ट थिंकर हैं, believes that identity of state informs it interest. मतलब आइडेंटिटी जैसा स्टेट अपना बनाता है उसी अनुसार से उसका इंटरेस्ट जो है वो डिटरमिन होता है। So identity determine interest, constructivist approach. And identity खुद बनती ही है सोशल कंस्ट्रक्शन से। Identity is not given, state forms their identity and image through social construction, and those identity in turn creates the national interest. And then उसी बेसिस पे स्टेट जो है वो इंटरनेशनल रिलेशन में एक्ट करते हैं। रीजन है, he draws a distinction through between thou between social and corporate identity of the state. ठीक है, एक बहुत जनरल टाइप का स्टेटमेंट और इसको डीप रिसर्च कर लीजिए तो दोनों सही है। दो टाइप का identity, social and corporate. Consider the following statement. Dependency theorists argued that exploitative alliances between dominant class interest in core and peripheral societies prevented the latter, मतलब peripheral society, from industrializing. बिल्कुल सही है, ये तो डिपेंडेंसी थ्योरी का थॉट है। They believed that cessation from the capitalist world economy was crucial for peripheral, मतलब उससे अलग हो जाओ, डिटैच हो जाओ, डिकपल हो जाओ, तो बिल्कुल सही है। Who among the following, यहाँ पे रुक करके थोड़ा रॉल, प्रेबिस, दास सैंटोस, आंद्रे गुंदर फ्रैंक, समीर अमीन, इमानुएल वॉलनस्टीन, ये सब डिपेंडेंसी थ्योरिस्ट को याद कर लीजिए। Who among the following thinkers is called the Pope of international relation? ये भी स्टार क्वेश्चन मुझे लगा, मैंने फर्स्ट टाइम ये वर्ड सुना पोप ऑफ इंटरनेशनल रिलेशन, लेकिन एनी वन आईआर का स्टूडेंट बोलेगा वो है हांस जे मॉर्गनथाउ, father of realism.
Which of the following thinkers analysis was closely associated with Cold War and belief that bipolarity, मतलब कि बायपोलरिटी अच्छा है, स्टेबल है, ये करने वाले जो थिंकर थे बायपोलर स्टेबिलिटी थ्योरी देने वाले केनेथ वॉल्स थे। यहाँ पे आपको जोसेफ ने भी दिखते हैं, soft power, soft versus hard power. Which of the following scholars were associated with the study of personality factor in decision making approach in international relation, of course? तो यही बहुत ही अजीब है कि इसमें तीन थिंकर दिया है, ये तीनों थिंकर हैं, तो इसके बारे में और आप जानकारी प्राप्त कर लीजिए। Who among the following scholars criticized the game theory in his book titled The Strategy of Conflict? बस ये जान लीजिए, ये थॉमस स्किलिंग है, इन्होंने काफी इश्यूज पे इंटरनेशनल रिलेशन में कंफ्लिक्ट पे बुक लिखा है। इनके बुक्स का भी एक लिस्ट जो है जरूर चार पांच बुक आप देख लीजिए, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। यहाँ आपको रेसनाव देखते हैं, दिखते हैं जो इन, इनकी भी बुक बहुत पूछी जाती है। आ, ये दो तो चलिए ठीक है। मार, इनफैक्ट मार्टिन शुबिक, शुबिक पे भी मैंने एक दो क्वेश्चन देखा है, तो इन सबको थोड़ा देख लीजिएगा। Which of the following approach in the is the extension of orthodox game theory? दो क्वेश्चन गेम थ्योरी पे है। तो देखिए ऑर्थोडॉक्स गेम थ्योरी में कोई जो, जो कॉम्पिटिटिव सिचुएशन में जो डिसीजन मेकिंग होती है, जहां पे कि आपका डिसीजन जो है इस बात पे निर्भर करता है, एक गेस पे कि जो आपका साथी है जिसके साथ में आप डिसीजन लेते हैं मिलकर, जैसे प्रिजनर्स डिलेमा में, वो क्या सोच रहा है। यहाँ पे कोई आपके पास में मेथड नहीं होता कि उसके साथ में आप कोऑपरेट कर सके, जस्ट एक दूसरे को गेस करते हैं। लेकिन जब सीधे बैठ के आप बार्गेन करते हैं तो वो गेम थ्योरी का एक्सटेंशन हो जाता है। वहां पे भी आपको दिमाग देना पड़ता है कि सामने वाला क्या सोच रहा है, उस बेसिस पे आप बार्गेन करते हैं, वो भी गेम थ्योरी का एक एक्सटेंशन है। Who among the following scholars has distinguished between simple bargaining and strategic bargaining? तो चलिए मैंने तो आंसर ही यहाँ पे दे दिया है आपको, क्योंकि ये इतना अर्बिट आंसर है, इनके बारे में बहुत ज़्यादा नोन भी नहीं है, आप जानना चाहते हैं तो जान लीजिए। Which of the following are the primary power structure according to Suzanne Strange? Suzanne Strange ने Retreat of the State and Casino Capitalism ये सब बुक लिखा है, काफी इन्फ्लुएंशियल थिंकर हैं आईआर में। तो ये, ये सभी जो है ना, knowledge structure, financial security, production structure, ये सब जो है प्राइमरी पावर स्ट्रक्चर वो देखती हैं।
तो ऑल है, और इसके बारे में जानना है तो पढ़ लीजिए। Who among the following thinkers claim that an overriding concern for the national interest is a matter of unavoidable necessity and therefore subject to classification neither as good or bad? तो इसका एक तो ये बहुत ही लाइन जो है वो भी दो बार पढ़ने के बाद ही आपको समझ में आएगा क्या कहना चाहता है। इसका आंसर जो है वो भी अननोन है, लेकिन ये थिंकर नोन है। You may not be knowing कि ये चीज उन्होंने कहा है, लेकिन जॉर्ज एफ कीनन जो हैं वो चीफ आर्किटेक्ट थे, मतलब मेन क्रिएटर थे कंटेनमेंट पॉलिसी, जिसको ट्रूमैन डॉक्ट्राइन भी कहते हैं, just after World War two America का, उसके ये जो है एक डिप्लोमेट थे। ये अमेरिका में, अमेरिका के एम्बेसडर रहे थे रसिया में, यूएसएसआर में, और उन्होंने जो है कंटेनमेंट पॉलिसी बनाने में ट्रूमैन एरा में हेल्प किया था। Who among the following thinker is propounder of balance of threat theory? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है। स्टीफन वॉल्ट जो एक रियलिस्ट हैं, स्टीफन वॉल्ट का कहना है कि जैसे इंडिया और पाकिस्तान दोनों ने न्यूक्लियर वेपन एक्वायर कर लिया तो ये बैलेंस ऑफ थ्रेट हो गया। अब बैलेंस ऑफ पावर के बजाय जो है ज्यादा पीस के लिए बैलेंस ऑफ थ्रेट काम करता है, मतलब हम दोनों अब लड़ेंगे नहीं क्योंकि दोनों न्यूक्लियर वेपनाइज स्टेट है। This is balance of threat, इसको पढ़ लीजिएगा। Who among the following scholars termed the principle of collective security as custodian of status quo? Status quo मतलब जो, जो अभी है वर्तमान उसको बनाए रखना, नो चेंज। तो कस्टोडियन ऑफ स्टेटस को ये किसने कहा? ये कहने वाले थिंकर वॉल्टर लिपमैन है। वॉल्टर लिपमैन के बहुत सारे थ्योरी और बुक्स जो हैं कई एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनका डेमोक्रेसी पे भी बहुत व्यूज हैं, और यहाँ आप देख रहे हैं कि ये कलेक्टिव सिक्योरिटी पे भी अपनी व्यू रख रहे हैं, तो इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए इनके, इस थिंकर और इनके बुक्स के बारे में। ये तो आसान क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में पूछा जाता है। <clears throat> तो एनपीटी जो है 1968 में साइन होती है, इंडिया ने साइन नहीं किया, ध्यान रखिएगा, इंडिया, पाकिस्तान, इसराइल शायद तीनों ने साइन नहीं किया है, और 70 में ये रेटिफाई होती है। तो ए का 2, और इसी से चूंकि ये जो है क्रैक हो जाती है इसलिए सुपर इजी क्वेश्चन है, बाकी को मैच कर लीजिएगा। Which of the following president of United States of America proposed Star War? ये सब भी बहुत घिसा पिटा क्वेश्चन है, रोनाल्ड रीगन इसका आंसर है, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। इसका एक्चुअल नेम था स्ट्रैटेजिक डिफेंस इनिशिएटिव, मतलब कि ये एंटी, अ, मिसाइल टेक्नोलॉजी थी जो स्पेस में ही जो है वो मार देगी, नीचे तक आने ही नहीं देगी, लाइक दैट, इसलिए इसको स्टार वॉर कहा गया। Who among the following thinkers has given a notion of five maxims of nuclear ethics?
तो ये देने वाले लिबरल जोसेफ नहीं है, और ये जो फाइव डॉक्ट्राइन है इसको पढ़ लीजिए, ये यहाँ पे दी गई है, इसको बिना पढ़े आगे मत बढ़िएगा। ये इसलिए आसान है कि बाकी वॉर जो है network war, risk and blah blah, ये तो डिफिकल्ट है, लेकिन न्यू वॉर थ्योरी मैरी कैल्डोर ने दिया है, नए जमाने का war after the cold war era जब खत्म हो गया, <clears throat> जो कि इंट्रा स्टेट, इथनिक, आइडेंटिटी पे जो वॉर होती है, तो वो इससे ये क्रैक हो जाता है ए का फोर, और देखिए ये क्रैक हो गया। बाकी को मैच करके आगे बढ़ जाइए और रट भी लीजिए। Who among the following has given view that the conventional army loses if it does not win? The guerrilla wins if he does not lose. ये बड़ा मजेदार जो सेंटेंस है कि गुरिल्ला वॉरफेयर में क्या है, यदि वो नहीं हारता तो वही जीता। तो Henry Kissinger, Henry Kissinger is known for his shuttle diplomacy, याद रखिएगा। Who among the following has given the idea that war is just an act of force to compel our enemy to do our will? तो वॉर के बारे में जहां भी इस टाइप की बातें हों वहां आप कार्ल वॉन क्लाउसविज, जो कि प्रूशिया, जो जर, जिसको आप जर्मनी अभी कहते हैं, उसके वो जनरल थे और काफी वॉर थ्योरी उन्होंने उस पर काफी अपने बयान दिए हैं। अब यहाँ पे देखिए इन्होंने एक ऐसा मेजर गलती किया है, द एजेज ऑफ गया है ये, जी ए आई गया, गया हाइपोथेसिस, और ये जब तक यदि और एजेस ऑफ गेन इन्होंने लिख दिया, और इवन सबसे बेवकूफ़ी की बात है कि हिंदी में इन्होंने इसको वृद्धि भी लिख दिया है, मतलब वो भी नहीं समझ पाए क्योंकि हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेशन। तो ये जेम्स लैवलॉक हैं और सी का वन से ये क्रैक हो जाता है, उसके बाद आप बस मिला लीजिएगा। ये सब थ्योरिस्ट ऑफ ग्रीन पॉलिटिक्स हैं और उनके बुक हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको बिना मिलाए हुए मत आगे बढ़िएगा। जैसे कि मान लीजिए ए का यहाँ आप देखें तो ए का थ्री है, तो आर्ने नेइस जिन्होंने डीप इकोलॉजी का कॉन्सेप्ट दिया है, वो ecology community and life style इस पे उन्होंने लिखा है। एंड जेम्स लवलॉक को गया हाइपोथेसिस से हम जोड़ते हैं। गया मतलब आ, उनका कहना था कि अर्थ जो है एक सेल्फ सस्टेनिंग लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह बिहेव करती है, जो अपने परिवेश में जितने living and non living entity है उसके साथ में एक एक तरह का वो तारतम्य या इम्बैलेंस बना करके जो है वो पूरे सिस्टम को वो जिंदा रखती है। अब ये क्वेश्चन एकदम मैं कहूँगा बकवास क्वेश्चन है। आईपीसीसी के बारे में हमें जानना चाहिए, intergovernmental panel on climate change, जिसमें एक समय में आर के पचौरी इंडिया के वो भी थे अल गौर के साथ में, और दोनों को 2007 का शायद पीस प्राइज मिला था, नोबेल पीस प्राइज। अब ये कहता है कि 2013 में उनकी एक रिपोर्ट आई थी, उसमें उन्होंने ये कंक्लूड किया था कि 95% ये सर्टेन है कि ह्यूमन के चलते ही ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, ये उन्होंने उस अपने रिपोर्ट के किस, मतलब किस रिपोर्ट में लिखा था उस साल के, second report, third report, nothing, no need to know this much कि उसने किस रिपोर्ट में दिया था आईपीसीसी ने। Who among the following coined the term Mac world? तो मैक वर्ल्ड जो है बेंजामिन बार्बर ने क्वाइन किया है। तो एक आप इनके बारे में बेंजामिन, बेंजामिन बार्बर के बारे में और पढ़ लीजिए, यहाँ पे मैंने कुछ दिया है, इनफैक्ट मेरे स्टूडेंट ने ये बनाया है, ये वाली जो नोट है पढ़ लीजिएगा। Which of the following scholar termed region as an imagined community like a nation? अब देखिए आप सुपर कंफ्यूज कर सकते हैं कि नेशन को इमेजिन कम्युनिटी बेनेडिक्ट एंडरसन ने कहा था। क्यों? क्योंकि मैं कई बार बता चुका हूं कि उनका ये कहना था कि it's like not a real community but imagine community. जैसे कि हम एक मणिपुरी के बगल में प्लेन में बैठे हैं तो हम लोग में कुछ भी समानता ऐसे नहीं है, लेकिन चूंकि हम एक नेशन के हैं तो हम मानते हैं कि एक कम्युनिटी के हम पार्ट हैं। तो ये कहने वाले बेनेडिक्ट एंडरसन थे, लेकिन उन्होंने रीजन को भी इमेजिन कम्युनिटी कहा है। इस क्वेश्चन के थ्रू मैंने जाना, आप भी जान लीजिए। In his article end of history, आपको पता है उन्होंने बुक भी लिखा है इस पे, end of history and last man, Francis Fukuyama describe which of the following as a challenge to the liberalism in twentieth century. अभी जो प्रीवियस क्वेश्चन आपने देखा उसमें ऑलरेडी आपने ये देखा कि उन्होंने फासिज्म एंड कम्युनिज्म को चैलेंज बताया था। थैचरिज्म तो एक थैचर के एरा वो कहते हैं, वो क्यों चैलेंज होंगे। Who among the following given his view that in the post historical period there will be neither art nor philosophy, just the perpetual caretaking of the museum of human history. तो ये भी फ्रांसिस फुकुयामा ने कहा है, जस्ट जान लीजिए, ये सब बहुत डिफिकल्ट है जानना किसने क्या कहा है। इनफैक्ट ये सेंटेंस का भी बहुत ज्यादा मीनिंग नहीं है एज सच किसी एग्जाम के लिए। ये जो है मनुस्मृति पे दोनों ही कथन सही हैं, क्योंकि मैंने बताया जब फॉर्मूला दोनों सही होते हैं। तो जस्ट पढ़ लीजिए कि मनुस्मृति conceives, conceives of politics as integral to society, मतलब बिना राजनीति के सोसाइटी नहीं चल सकती है। It is a basic factor without which society can not function. तो ठीक है, तो एक्सप्लेन कर ही रहा है। स्टेटमेंट देखिए, दो स्टेटमेंट है। The basic governing principle of dharma is the welfare of others and the welfare of the larger group must get precedence over the smaller group. No, no, no. Dharma कभी नहीं बोलेगी कि जो लार्जर ग्रुप है उसका इंटरेस्ट प्रिवेल करना चाहिए। धर्मा सबके, सबके इंटरेस्ट की बात करता है और वो ड्यूटी, मोरल ऑब्लिगेशन की बात करता है। इसलिए मेरे अनुसार से ये स्टेटमेंट गलत है। The good of society is to be preferred to the good of one individual. One individual. Yes, good of society should prefer good of over one individual. तो टू सही है, तो ओनली टू इज करेक्ट, लेकिन इसका ऑफिशियल आंसर है बोथ करेक्ट, तो इसको मैं सही नहीं मानता।
Which of the following scholars while interpreting Kautilya's Arthashastra opine that the king is the state? अब ये, ये क्वेश्चन को बस छोड़ दीजिए, आगे बढ़ जाइए। इसका वैसे आंसर है तीनों, तीनों ने शायद कहा है, चेक कर लीजिए। Which of the following scholar drawn parallel between Kautilya and Machiavelli? हम लोग सब जानते हैं कि मैक्स वेबर ने ये किया था कि मतलब कौटिल्य के यदि अर्थशास्त्र को पढ़ा जाए तो मैकियावेली, मैकियावेली से भी ज्यादा जो है वो रेडिकल दिखता है और काफी इमोरल दिखता है, लाइक that. अब यहाँ पे जो है मैं बिल्कुल छोड़ रहा हूँ क्योंकि ये इतना ऑर्बिट है कि किसी एग्जाम के लिए कोई इसका इंपॉर्टेंस नहीं। According to Jain idea the recognition, ये तो आपको पता है कि दोनों ही सही होंगे तो बस पढ़ लीजिए। According to Jain idea the recognition of the spiritual nature of the self atma leads to the search for freedom from passions and to need to discipline them. बिल्कुल सही है। At the same time the recognition of the spiritual equality of all beings आत्मतुला leads to the ideal of ahimsa. ये बस पढ़ लीजिए, समझ लीजिए कि जैन थिंकिंग में ऐसा है। ये तो मैं कुछ बस अब पढ़ने भी नहीं जा रहा हूं, मतलब सो ऑर्बिट, ऑर्बिटनेस की ये लिमिट क्रॉस कर रहे हैं। 114 देखिए, द एंशिएंट बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर, ये भी मैं नहीं पढ़ने जा रहा हूं, इतना स्पेसिफिक है कि कोई बुद्धिस्ट स्कॉलर भी कंफ्यूज कर जाए। Which of the following path prohibits, ये कॉमन सेंसिकल इसलिए मैं पढ़ रहा हूं। आपको पता है कि अष्टांग मार्ग जो है वो बुद्धिज्म में है, 8 मार्ग, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक अजीव, सम्यक वाका, कर्म। तो इसमें आजीव मतलब होता है आजीविका। यदि आपको ये पता है, जैसे मुझे पता है, तो इसका मतलब ये है जो यहाँ है कि कौन सा मार्ग ये कहता है आपको रोकता है वो बिजनेस करने से जिसमें एनिमल की हत्या की जाती है। तो कोई अजीब से आजीविका से ही होगा, तो यही सही है। Which of the following function were considered necessary by Jia Barani for the sovereign? तो ये तीनों ही सही है, बस पढ़ लीजिए कि सरिया को उसको इन्फोर्स करना है, इमोरल और सिंफुल एक्ट को चेक करना है और जस्टिस डिस्पेंस करना है, जिसमें कि ऑफिशियल का भर्ती भी जस्टिस के पार्ट ही आता है। अगेन जिया बरनी पे क्वेश्चन है, according to Jia Barani that justice is the necessary condition of religion and religion is a necessary condition of justice. इसको मान लीजिए सही है, जनरल स्टेटमेंट है। It is the balance in which the action of people are judged, ये भी जनरल स्टेटमेंट है, इस तरह की बात उन्होंने कही है। और यहाँ तो फार्मूला के अनुसार ये ऑलवेज 3 सही होता है।
Abul Fazl accepted which of the following theory of kinship. इन्होंने बेसिकली दो थ्योरी दिया था, एक तो डिवाइन लाइट थ्योरी जो उन्होंने <clears throat> लिया था, जो पर्सियन जो फिलोसफर थे सुहराबादी उससे लिया था, और दूसरा उन्होंने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी दिया था। लेकिन यहाँ इन दोनों को मिक्स करके ये डिवाइन इंस्पिरेशन थ्योरी ही केवल बैठता है इसमें। Abul Fazl divided society into four parts, ये आप देख सकते हैं, warrior, scholar, husbandman, art labourer मतलब जो गृहस्थ, and arti, artificer and merchant, ये दोनों को आप गृहस्थ कह सकते हैं, वैश्य भी कह सकते हैं, कृषक एंड वैश्य। उसमें सबसे ऊपर किसको रखा था ये है तो वॉरियर को रखा था। <clears throat> ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। Raja Ram Mohan Roy submitted a petition to the Privy Council for the freedom of press. ये तो हम लोग सबको पता है, ये भी क्वेश्चन मैंने बहुत बार डिस्कस किया कि उसमें क्या-क्या दलील उन्होंने दिया। यहाँ पे ये क्या पूछ रहे हैं कि उन्होंने किसके साथ जाकर के ये अपील किया था, ये क्यों जानना है। Which of the following thinkers, while praising the book of Raja Ram Mohan Roy, compared his style to that of James Mill? ये इसलिए जानना चाहिए कि इसका आंसर है बेंथम। बेंथम उस टाइम में थे, कंटेम्प्रेरी थे, जबकि ज-, राजा राम मोहन रॉय थे, और राजा राम मोहन रॉय उन, उनको बहुत पसंद करते थे क्योंकि उनकी यूटिलिटेरियनिज्म से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। तो इसलिए आप गेस कर सकते हैं कि उन्होंने ऐसा कहा होगा कि उनका जो स्टाइल है वो जेम्स मिल से मिलता है। जेम्स मिल खुद ही जो हैं वो बेंथम के दोस्त थे, और जेम्स मिल का जो बेटा था जॉन स्टुअर्ट मिल, उसको बेंथम ने पढ़ाया भी था। Who among the following thinkers given his view about Dayanand Saraswati that it is the Burdexter of the son of heaven, Divaputra, this is what the stamp Dayanand left behind him. ये कहने वाले श्री औरबिंदो थे। बस जान लीजिए, इतना प्रेज उन्होंने किया दयानंद सरस्वती को। Which of the following body has not been mentioned by Dayanand Saraswati under his hypothesis of a state? जो मैंने आंसर देखा था मुझे पता नहीं है, राजरिया सभा, और पढ़ लीजिए इस सभा के बारे में क्या उन्होंने लिखा है। In which year Syed Ahmad Khan founded the United Indian Patriotic Association? Important ये नहीं है किस ईयर, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने ये फाउंड किया था और इसका क्या पर्पस था। वैसे इन्होंने 1888 में किया था। ये क्वेश्चन अच्छा है कि ईवी रामास्वामी नायकर, जिसको पेरियार कहा जाता है, उन, वो किस किस पार्टी से जुड़े थे? तो इन दो पार्टी से वो जुड़े थे, इससे जुड़े नहीं थे। इनफैक्ट कांग्रेस पार्टी से भी पहले वो जुड़े हुए थे। तो ए बी, उन्होंने जो डी के स्टैब्लिश किया उसी की बाद में टूट करके डी एम के और ए आई ए डी एम के ये सब बना।
In the presidential address of which year's Congress session, Dadabhai Naoroji declared that Swaraj is the aim of India's political effort. ये कई एग्जाम में ये पूछा जाता है। ये उन्नीस सौ छह के सेशन में ये जो है हुआ था कोलकाता में। वहां पे आफ्टर, um, जो डिवाइड हुआ था बंगाल का, उसके बाद ये हुआ था। स्वदेशी मूवमेंट भी लॉन्च हुआ था। अगेन ऑरबिंदो आते हैं। According to Aurobindo, the persistence of the village community contributed to the failure of the development of a strong nation state. मैं नहीं जानता कि ऑरबिंदो ने इतनी, अ, डिराइड किया है विलेज कम्युनिटी को जस्ट लाइक अंबेडकर, लेकिन इन्होंने कहा है कि ये सही है तो मैं आपको क्वेश्चन मार्क कर रहा हूँ। It prevented people from the real realm from being a partner in the struggle of the realm, the triumphs, disasters and failure of the rural either as citizen. तो ये दोनों ही सही है। इसके, इसको थोड़ा रिसर्च कर लीजिए, यदि ऐसा है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनके ऐसे व्यू थे जो कि अंबेडकर के भी ऐसे लगभग व्यू थे। The idea of Superman in Aurobindo's philosophy is adapted from which of the following thinker? तो ये अच्छा क्वेश्चन है, उन्होंने नीचे से लिया था और यहाँ काफी चीजें इसके बारे में लिखी गई है, पढ़ लीजिएगा। सुपरमैन उन्होंने पॉजिटिव वे में लिया था, नीचे ने उसको निगेटिव वे में दिया था। Consider the following statement regarding ideas of Mahatma Gandhi. ये उन्होंने मुझे देख के लगता है कि प्लेटो के आइडियल स्टेट से लिया है। There is no political power in the ideal state of Plato because there is no state, of course, in the, in one sense. In such state there would be no court or law. आपको पता है कि बिना कोर्ट और लॉ के था, क्योंकि सब यदि अपना सर झुका के अपने अपने काम करेंगे जो उनके एप्टीट्यूड के अनुसार है, तो कोई कानून की जरूरत ही नहीं है, कोई, कोई इन्फ्रिंजमेंट होगी ही नहीं, किसी कानून की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये दोनों ही व्यू सही है। और यहाँ तो आज formula both one and two are correct in entire paper. यहाँ पे भी आपको पता है कि यही होगा, बोथ सही होंगे, एक्सप्लेन कर रहा होगा। Mahatma Gandhi envisaged that the amount of non-violence used would be the mark of an advanced society. ये तो जनरल स्टेटमेंट है, सही है। That is why he made a clear distinction between his state and anarchist state. ये आकर के ये सेंटेंस मुझे थोड़ा परेशान करता है और ये कहना क्या चाहते हैं तो मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूँ। इन्होंने दोनों को सही कहा है क्योंकि ये खुद को एनार्किस्ट बताते थे। So what is his state? I don't know setter क्या कहना चाहता है। Consider the following statement regarding Jawaharlal Nehru. ये भी जो है दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। Nehru made a distinction between scientific method and scientific approach. ठीक है, आपको पता है कि साइंटिफिज्म के इतने वो समर्थक थे। According to him, scientific method is reason and rationality based effort and scientific approach is way of life. एकदम जनरल स्टेटमेंट है तो दोनों सही होंगे। Who among the following had talked of the importance of democratic decentralization and adult franchise as a basis of corporate democracy? ये कहने वाले एज पर द सेटर जयप्रकाश नारायण हैं और इसके बारे में जानना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए। Who among the following is the author of the book A Plea for Reconstruction of Indian Polity? ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई एग्जाम पूछा जाता है। ये जयप्रकाश नारायण ने ये बुक लिखी है। The most important contribution of Ram Manohar Lohia in his is his development of the concept of political decentralization. बिल्कुल सही है, चौखंबा राज याद कीजिए, four pillared state. According to him, a truly non-violent society can be achieved only on the basis of decentralization. In a centralized society, the human beings are relegated into background and lose their freedom. ये भी बिल्कुल सही है, सब जनरल स्टेटमेंट है। According to Ram Manohar Lohia, which of the following are lacking in European socialism? देखिए, वो यूरोपियन सोशलिज्म के समर्थक नहीं थे, उन्होंने इंडियन वे ऑफ सोशलिज्म दिया था। तो उनका कहना है कि वो इथोज, इलान एंड बोल्डनेस तीनों मिस करता है वहाँ के सोशलिज्म। अब ये तो आपको रटने की जरूरत नहीं है केवल, लेकिन यहाँ थोड़ा वोकेबलरी जान लीजिए। इलान का मतलब होता है energy, style, enthusiasm. Ethos a set of idea and attitude associated with a particular group और सोसाइटी। क्या हमारी इथो है, मूल भावना। द इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी बनाया था डॉक्टर अंबेडकर ने। ये कहते हैं कि जब 1937 का इलेक्शन हुआ तो बॉम्बे लेजिस्लेटिव असेंबली में कितने सीट जीता इन्होंने। Doctor B R Ambedkar was a candidate for the first Lok Sabha election. कहाँ से वो खड़े हुए थे? ये सब तरह का क्वेश्चन आई डोंट नो। हार गए थे, ये इंपॉर्टेंट है। और ये भी बताता है कि पॉलिटिक्स में जो है आप कितने विद्वान हैं उससे नहीं होता। अंबेडकर जी को हराने वाले एक अननोन व्यक्ति हैं। Who among the following points out that Machiavelli's use of the word lo Stato, मतलब वहाँ का मतलब इटालियन में स्टेट होगा, was different from the use of word state in modern times. तो ये कहने वाले जो है क्विंटन स्किनर थे। स्किनर गेस कर सकते हैं, मैंने गेस किया था क्योंकि ये टेक्सचुअल इंटरप्रिटेशन की जो कैम्ब्रिज स्कूल है उसके बहुत बड़े ये प्रोपाउंडर थे। तो चूंकि ये टेक्स्ट को एनालाइज करते हैं ना कि लो स्टैटो जो इटालियन में है उसका क्या मीनिंग है, क्या वो स्टेट से मैच करता है, वे टू जो है क्या वो वर्चू से मैच कर, मैच करता है, फोर्चूना जो है इटालियन में क्या वो फॉर्चून से मैच करता है, लाइक दिस। तो Cambridge school of textual interpretation, Quentin Skinner.
According to Hegel, state is a coherent whole. Which of the following are included in it? All rights, freedom, welfare, of course. Who among the following thinkers given view that development of a strong state is in the core area of European world was an essential component of the development of modern capitalism? The moment आप कोर देखते हैं और यूरोपियन वर्ल्ड जिसको वो कोर मानते हैं, तो आपको इमैनुअल वॉलनस्टीन गेस करना चाहिए द वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी, और वही सही है, कोर पेरीफेरी। यहाँ पे थेडा स्कोपोल आते हैं तो उनकी इस बुक को कभी भूलिएगा मत, और यहाँ बैरिंगटन मूर आते हैं, दोनों सोशियोलॉजिस्ट हैं, इनको भी कभी मत भूलिएगा, social origin of dictatorship and democracy, Barrington Moore. Who among the following thinkers stated preparation of war has been the great state building activity? ये फेमस सोशियोलॉजिस्ट चार्ल्स टिली ने इसमें ना, इस पेपर में बहुत सारे सोशियोलॉजिस्ट के थॉट्स को दिया, इसलिए ये डिफिकल्ट हो गया है। चार्ल्स टिली एक सोशियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने ये दिया है the formation of national state in Western Europe. Who among the following has given the view that the need of the state organization is to exploit the exploiter? मतलब जो एक्सप्लॉइट करने वाले हैं उसको स्टेट एक्सप्लॉइट करता है, ये कहने वाले लेनिन है। Who among the following thinkers asserted that it was illusionary, illusion मतलब mirage, मृग मरीचिका, illusionary to hold that state had a universal character that could harmonize the discordant element of civil society? मतलब प्लूरलिस्ट व्यू को कौन काटता है? तो of course Karl Marx. Who among the following senses a paradox? The more the world economy has internationalized, the greater is the need for sovereign nation state. Of course it is a paradox. और ये कहने वाले पॉल हर्स्ट हैं, बिल्कुल अर्बिट। Which of the following scholar described non-decision making as a second phase of power? ये मैं कई बार बता चुका हूँ बैकरैक एंड बैराज का ये सेकेंड डायमेंशन ऑफ पावर, इसको स्टीवन ल्यूक्स ने कहा। फर्स्ट डायमेंशन ऑफ पावर वो है जो रॉबर्ट डल कहते हैं, जो डे टू डे हम जानते हैं कि ए का बी के ऊपर पावर है, यदि ए बी को फोर्स कर सकता है वो काम करने को जो बी अदरवाइज नहीं करता। ये तो फर्स्ट डायमेंशन ऑफ पावर, सीधा direct power. Second dimension of power है कि आप किसी को कोई काम करने से रोक दो, या आप किसी को किसी मीटिंग में किसी भी कॉमन फोरम पे उसकी बात को एजेंडा में आने ही मत दो। The power of agenda setting, ये सेकेंड फेस ऑफ पावर है। और थर्ड फेस ऑफ पावर जो सबसे खतरनाक फेस ऑफ पावर है कि दूसरे के जिसके ऊपर आपको पावर एस्टेब्लिश करना है उसके माइंड पे ही कब्जा कर लो, जिससे कि उसको पता ही ना चले कि आप उसको डोमिनेट कर रहे हो, और उसको डोमिनेट होने में ही आनंद आने लगे, जिसको हेजमनी कहा ग्राम्शी ने, जो मैं कई बार कह चुका हूँ।
The Shapley Shubik index related to which of the following? ये बेसिकली किसी डेमोक्रेटिक सिस्टम में जितने स्टेक होल्डर हैं उनके बीच में जो कोलिशन बनता है पब्लिक पॉलिसी को पास कराने के लिए, कोई पॉलिसी को अप्रूव कराने के लिए, उसको आप वोटिंग कह सकते हैं, मेजोरिटी से बनती है पॉलिसीज, तो उसका इंडेक्स है कि कौन कोलिशन कितना पावरफुल है। तो वोटिंग पावर, वोटिंग पावर का मतलब यहाँ सिंपल वोटिंग में समझिएगा। Who among the following called authority as natural necessity? तो ऑफ कोर्स ये कोई कंजर्वेटिव थिंकर कहेगा, और ये कंजर्वेटिव थिंकर अब यहाँ पे तो रॉजर स्क्रूटन इतना डिफिकल्ट है। चलिए यहाँ पे अभिषेक ने जो जुटाया है उसको पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे सभी बड़े-बड़े जो हैं कंजर्वेटिव दिख रहे हैं, ये ध्यान दीजिएगा। Who among the following scholar is associated with the idea bureaucratic authoritarian, authoritarianism? तो ये दूसरी बार आपको गुलरेमो ओडेनल दिख रहे हैं, और यहाँ पे आपको इरविंग क्रिस्टॉल दिख रहे हैं जो कि god father of neo conservatism है। ये भी कहीं आगे कोई यूज हो जाए इसको भी पढ़ लीजिएगा। Who among the following scholars defined that successful states having two types of power, despotic and infrastructural, both converging, दोनों converge कर जाते हैं to offer stability to the national political order? और ये कहने वाले हैं Michael Mann, another sociologist. Who among the following expressed the idea that individual rights are political trump held by individual? तो फाइनली 150वां question, easy question, right as trump. और ये ट्रम्प, ट्रम्प मतलब ट्रम्प कार्ड होती है ना, तो डॉर्किन कहते हैं कि फंडामेंटल राइट खास करके आपके हाथ में तुरुप का पत्ता है, आपको जब कुछ मतलब हेल्प नहीं कर रहा हो तो आपको फंडामेंटल राइट बचा सकता है। Dear student, thanks for watching. यदि आप अभी तक मेरे साथ बने हुए हैं तो आपका बहुत बहुत आभार, क्योंकि ये इतना लंबा और इतना उबाने वाला भी हो सकता है और इतने सारे इसमें अर्बिट क्वेश्चन हैं, तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपने पसंद किया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और इसमें मनन करें। एटलीस्ट इसमें 50 क्वेश्चन तो ऐसे हैं तो जो आपको आगे बहुत हेल्प करेंगे। और यदि आप NET/JRF की प्रिपरेशन को एक मज़ेदार वे में, एक लाइफ लॉन्ग एक्सपीरियंस के बेसिस पे करना चाहते हैं तो मैं आपको आह्वान करता हूं, इनवाइट करता हूं कि आप टेस्ट सीरीज एंड काउंसलिंग जो मेरे डायरेक्शन में हो रही है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं at most nominal cost. And already बहुत सक्सेसफुली वो ग्रुप चल रहा है, लेकिन कभी भी ज्वाइन करने से आपको नुकसान नहीं है क्योंकि सारे टेस्ट पेपर आपको वहाँ पे बोथ ऑनलाइन एंड ऑफलाइन मिलते हैं जो अभी तक हुए हैं। अभी तक तो वैसे एक ही दो हुए हैं।
और यदि आप गाइड ढूंढ रहे हैं तो इससे बेहतर कोई दो गाइड नहीं है, UGC NET exam guide Insta Mojo पे और 1000 MCQ for NET JRF। आप इसका फ़ायदा उठाएं। मिलेंगे कुछ दिनों के बाद, शायद 2-3 दिन मुझे लगेंगे पेपर 2 इसी ईयर का एनालाइज करने में। तब तक के लिए विदा।